Hello everyone, welcome to BPSC Concept Wallah. We were covering our national current affair from volume 1, Tarkash volume 1, और आज हम वॉल्यूम 1 को ख़त्म कर लेंगे। This will be the last video for volume 1 Tarkash. ठीक है, तो हम लोग जो कंटिन्यू कर रहे थे उसी को आज आगे कर लेंगे और इसको ख़त्म कर लेंगे। आप लोग बहुत अच्छे से मेहनत कर रहे हैं, आपसे जो भी पूछा गया है वो बहुत अच्छे से जवाब दे रहे हैं। इसी को कंटिन्यू करिए, आपको भी कॉन्फिडेंट फील हो रहा होगा कि करंट के साथ साथ स्टैटिक आपको कितना याद रह रहा है, कौन सा चीज़ सीख रहे हैं। और बहुत सारे बच्चे जो हैं वो कमेंट पूरा एकदम कंसाइज करके एक साथ लिखते हैं, जिससे क्या है जो लड़के आते हैं ना घूमते फिरते और वो उसको सोचते हैं कि कमेंट क्या ही क्या ही करें, इसको पढ़ लेंगे आ ही गया, तो एग्ज़ाम में भी वैसे ही वो उधर उधर ताकेंगे कि ये क्या बनाया वही लगा देते हैं, है ना। ये नहीं करना है, और बाकी आपकी मर्जी है ना, कमेंट करेंगे आपको फ़ायदा होगा, ऐसा तो है नहीं कि मेरे नाम का वर्ल्ड रिकॉर्ड बनेगा। ठीक है, तो हम आगे इसको कंटिन्यू करते हैं। हम लोग जो लास्ट क्या किए थे आपको पता था कि चीफ सेक्रेटरी सबका नेशनल कॉन्फ्रेंस होता है, कौन सा? तीसरा। पहला कहाँ हुआ था? पहला धर्मशाला में हुआ था, दूसरा जो दिल्ली में हुआ था, ये तीसरा भी दिल्ली में ही हुआ। और किसके चेयरमैनशिप में हुआ था? प्राइम मिनिस्टर मोदी के चेयरमैनशिप में, हमारे मोदी साहब के चेयरमैनशिप में। और जो की फोकस रखा गया था वो था ईज़ ऑफ लिविंग। हमारा हमारा जो अगला है, अगला देखते हैं अगला क्या है। आपको पता है कि हमारे देश में बहुत डिजास्टर आते रहता है, उसके लिए हम लोगों ने एक कॉन्फ्रेंस करते करते हैं, उसका नाम है world congress on disaster management, और ये इसका छठवां संस्करण रहा है। हम लोग कहाँ किए इसको? इसको देहरादून में किए, ठीक है। और वहाँ एक यूनिवर्सिटी है ग्राफिक ईरा, ठीक है, ग्राफिक ईरा यूनिवर्सिटी है, वहीं किए ये, है ना, sixth world congress on disaster management. एक दिसंबर को हम लोगों ने इस, ये फंक्शन रखा था। वहाँ मोदी साहब भी थे और उसके जो ब्रांड एम्बेसडर थे वो अमिताभ बच्चन साहब थे। हाँ, अमिताभ बच्चन इसके <laughs> जो थे वो ब्रांड एम्बेसडर थे ऑफ द इवेंट। और इसका जो थीम था वो थीम क्या था? स्ट्रेंथनिंग, पेन से लिख दे रहे हैं, strengthening climate action and disaster resilience. ठीक है, तो this was the theme, strengthening climate action and disaster resilience. ठीक है, ये ध्यान हो गया। अगला जो है हमारा क्या है, अगला जो है आपको पता है कि हमारे देश में स्ट्रीट फूड का बहुत प्रचलन है। तो स्ट्रीट फूड को, को प्रमोट करने के लिए कि हाइजीनिक स्ट्रीट फूड, उसके प्रमोट करने के उस समय के जो हेल्थ मिनिस्टर थे डॉक्टर मनसुख मांडवीय, अभी कौन है हेल्थ मिनिस्टर? हमारे जेपी नड्डा साहब हैं। ठीक है, तो आपको ये बताना है कि मनसुख मांडवीय अभी क्या है, कौन से मिनिस्ट्री इनके ये इनको मिला है, ये कौन से मिनिस्ट्री के मिनिस्टर हैं मनसुख मांडवीय। ठीक है, तो उस समय के जो हेल्थ मिनिस्टर मनसुख मांडवीय थे उनके द्वारा एक प्रसादम करके कंट्री का हमारे देश में पहला ऐसा स्ट्रीट फूड बनाया गया था, एक स्पेशली बनाया गया स्ट्रीट फूड का जो हेल्दी और हाइजीनिक हो। ऐसा ना हो कि उसी हाथ से वो सर भी सर में खुजली कर रहा पसीना वाला और उसी हाथ से गोलगप्पा खिला रहा है और वो बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। ठीक है, तो उस वो उसी के लिए प्रसादम नाम का एक स्ट्रीट बनाया गया जो भारत का पहला healthy and hygienic food street होगा। और ये कहाँ किया गया, ये देखिए, ये है प्रसादम, सॉरी उसके पहले आपको हम थोड़ा सा बता दे रहे हैं कि हम लोगों का टेस्ट सीरीज आया है पहली बार offline we are conducting test series in Patna and Delhi, दो शहरों में किया जा रहा है। आपको सेम एग्ज़ाम वाला जो एक्सपीरियंस है वो देने के लिए हम लोग करवा रहे हैं, ठीक है। उसका जो फीस रखा गया है वो ऑनलाइन फोर नाइन्टी नाइन और ऑफलाइन जो है फोर सेवन सेवन फोर्टी नाइन का है। टाइमिंग आपको जो एग्ज़ाम का होता है बारह से दो, ठीक है। इसका जो फीचर्स क्या क्या है कि टॉपिक्स का होलिस्टिक कवरेज रहेगा, हिंदी इंग्लिश मीडियम में रहेगा, चेंजिंग पैटर्न पे जो भी चेंजेज हो रहे हैं उसी पैटर्न पे आपको नया नया क्वेश्चन मिलेगा, ठीक है। ऑल इंडिया रैंकिंग दिया जाएगा, आपको सेम एग्जाम वाला फीलिंग आएगा, एक्सप्लेन विद ग्राफिक्स, आपको एक्सप्लेनेशन जो मिलेगा बहुत ही डिटेल्ड मिलेगा। और आप इसको अगर आप ऑफलाइन देते हैं और आपको प्रैक्टिस करना चाहते हैं तो जितना बार आप चाहें उसको ऑनलाइन अटेम्प्ट भी कर सकते हैं। अगर आपको लेना होगा तो ये सब नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हैं या हमारे वेबसाइट पे जाके देख सकते हैं। टेस्ट सीरीज पाँच है, पहला जो हमारा अगले संडे को जो है ये संडे आने वाला है 27 अक्टूबर, वो दूसरा ऑफलाइन टेस्ट होने वाला है हमारा, ऑनलाइन ऑनलाइन ऑफलाइन दोनों मोड में। पहला हो चुका है, जो लोग दिए होंगे उनको पता है किस तरीके का होता है। उसके बाद तीन नवंबर, चार नवंबर, ये सत्रह नवंबर, चौबीस नवंबर और एक दिसंबर को हमारा अंतिम टेस्ट होगा, ठीक है। कुछ बच्चे ऐसे हैं जो एक बार में इतना जो ये जो फीस है साढ़े सात सौ रुपये का वो नहीं दे पा रहे थे, बोले सर अलग अलग चाहिए, तो उनके लिए सिर्फ और सिर्फ टेस्ट वाइज ये जो दूसरा टेस्ट है उसको अलग से लिया गया है वन फिफ्टी वन में। आप इसको इनरोल करके ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों मोड में एग्ज़ाम दे सकते हैं पटना और दिल्ली के लिए। तो हम कहाँ थे? हम थे प्रसादम पे कि उस समय के जो हेल्थ मिनिस्टर थे, the then health minister of Mansukh Mandaviya, उनके द्वारा इंडिया का फर्स्ट हेल्दी और हाइजीनिक के लिए एक फूड स्ट्रीट बनाया गया, उसका नाम रखा गया प्रसादम। और ये कहाँ किया गया, ये कहाँ शुरुआत किया गया? नीलकंठ बाजार, ठीक है, नीलकंठ वन, नीलकंठ वन नाम है, वन। नीलकंठ के नाम से आप कौन जान जाते हैं? हमारे शिव, हमारे शशांक, शशांक शेखर, है ना। और ये कहाँ है नीलकंठ वन? ये है महाकाल लोक उज्जैन में। उज्जैन में आपको पता है कि ज्योतिर्लिंग भी है, पूरे इंडिया में कितने ज्योतिर्लिंग है? बारह ज्योतिर्लिंग है, उसमें से एक महाकाल भी है, ठीक है। और ये कहाँ है? एमपी में, ठीक है। आपको पता है खाने की जब बात आती है, स्ट्रीट फूड की बात आती है, तो एमपी का एक शहर है इंदौर। इंदौर में एक सराफा बाज़ार लगता है, आप सब सुने होंगे, है ना। कभी जो कुछ लोग तो बहुत सारे लोग गए भी होंगे। तो सराफा बाज़ार जो होता है वो रात में लगता है और पूरे रात लगता है, और वहाँ एक से एक बहुत ही ज़्यादा टेस्टी टेस्टी फूड मिलता है, ठीक है। तो आपको ध्यान क्या रखना है, प्रसादम का मतलब ये नहीं आपके दिमाग में आना चाहिए कि ये किसी भी भगवान जी का वो जो प्रसाद है वो नहीं है। Prasadam is a street food for healthy and hygienic street food. ये मनसुख मांडविया के द्वारा इनोग्रेट किया गया था नीलकंठ वन महाकाल लोक उज्जैन एमपी में, ठीक है।
अब हम चलते हैं अपने अगले, जो हमारा अगला है न्यूज, वो क्या है कि हम ninth India expo food expo करवाते हैं 2023 में, और वो कहाँ करवाते हैं हम, 1 से 3 नवंबर लखनऊ में। और ये जो हमारा फूड पार्टनर कंट्री था वो कौन सा है, वियतनाम हमारा कंट्री है। तो ध्यान कर रखना कि इंडिया फूड एक्सपो 2023 इसका नौवां संस्करण कहाँ होता है, लखनऊ यूपी में, और पार्टनर कंट्री जो है वो वियतनाम है। बस इतना ही। उसके बाद एक न्यूज़ है हमारे लिए कि गांधी जी का 8 फीट का स्टैचू का एक क्या किया गया, अनवील किया गया, अनावरण किया गया, कहाँ, टॉलस्टॉय फार्म साउथ अफ्रीका में 2023 अक्टूबर में। ये है उनका गांधी जी का प्रतिमा, ठीक है। और ये कहाँ, टॉलस्टॉय, आपको पता है गांधी जी जब साउथ अफ्रीका में वकालत कर रहे थे तो टॉलस्टॉय फार्म वहाँ बनाए थे, तो वहाँ ही जो है गांधी जी का 8 फीट का मूर्ति बनाया गया है। ये 8 फीट का मूर्ति है, ठीक है, और उसको अनावरण किया गया। आपको बताना है कि गांधी जी का सबसे टॉलेस्ट स्टैचू, जो उनका सबसे टॉलेस्ट पुत है, वो कहाँ बनाया गया है और कितना ऊंचा है, ठीक है। ये तो लग रहे हैं गांधी जी ही खड़े हैं, ठीक है। तो आपको बताना है कि गांधी जी का सबसे टॉलेस्ट स्टैचू कहाँ है, कौन से शहर में है, ठीक। उसके बाद के वी आई सी आप सब सुने होंगे, Khadi and village industries commission, ठीक है। उनके द्वारा एक नया खादी क्लॉथिंग का एक रेंज बनाया गया है जिसका नाम रखा गया है सनातन खादी वस्त्र। सनातन खादी वस्त्र जो हमारा सनातन धर्म है उनके लिए बनाया गया है कि अगर आप पहनेंगे तो आपको सनातन का फील आएगा, मन नहीं बदलना है, मन में पाप रखना है, लेकिन सनातनी कपड़ा पहन लेंगे तो आप सनातनी बन जाएंगे, है ना। This is the concept of K V I C, है ना, Khadi and village industry commission के द्वारा सनातनी, सनातन खादी वस्त्र। और इसका जो एक्सक्लूसिव फ्लैगशिप स्टोर है, फ्लैगशिप स्टोर, वो कहाँ खोला गया है, कनॉट प्लेस दिल्ली, ठीक है। वहाँ आपको अब थोड़ा सा हम के वी आई सी के बारे में बता दे रहे हैं कि के वी आई सी क्या है। के वी आई सी क्या होता है, Khadi and village industries commission. ये एक स्टैट्यूटरी बॉडी है। जब जैसे ही हम बोल रहे हैं स्टैट्यूटरी बॉडी है, इसका मतलब कि ये कोई लॉ के द्वारा इंट्रोड्यूस करवाया गया होगा, ठीक है। और तो कौन सा लॉ आया था, लॉ आया था Khadi and village industry commission act 1956, ठीक है। और 1957 में के वी आई सी बनाया गया। इसका जो हेडक्वार्टर है वो हेडक्वार्टर इसका कहाँ है, मुंबई में है, ठीक है। और ये कौन से मिनिस्ट्री के अंदर आता है, ministry of micro small and medium enterprises, M S M E. और एम एस एम ई के जो मिनिस्टर हैं वो हमारे बिहार के रहने वाले हैं। आपको हिंट देते हैं कि ये बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री भी रह चुके हैं। आपको कमेंट करके बताना है who is M S M E minister, ठीक है। आपको क्या बताएं कि के वी आई सी के द्वारा एक नया क्लॉथिंग रेंज शुरू किया गया, उसका नाम क्या रखा गया है, सनातन खादी वस्त्र। कनॉट प्लेस में इसका फ्लैगशिप स्टोर खोला गया है। के वी आई सी जो है Khadi and village industry commission, it's a statutory body, है ना, formed in 1957, headquarter is in Mumbai and it it works under ministry of micro small and medium enterprises and the responsible minister is who, you have to comment in the comment box. Okay, अगला न्यूज हमारा क्या है कि मोदी जी के द्वारा एक, एक इंस्टीट्यूट का, अ, अ, इनॉग्रेशन कर, किया गया है, उसका नाम क्या है, Boeing India engineering and technology centre. क्या है नाम, Boeing India engineering and technology centre. ये देखिए, दिस इज द इंस्टीट्यूट, ये है Boeing India Boeing India industry engineering and tech technological centre का ये कैंपस है और ये कहाँ खोला गया है? ये खोला गया है बेंगलुरु में, ठीक है, बेंगलोर में खोला गया है। बेंगलोर कहाँ है? कर्नाटका में, ठीक है। ये मोदी जी के द्वारा उद्घाटन किया गया है। बोला जा रहा है ये यहाँ सोलह सौ करोड़ का इन्वेस्टमेंट किया गया है बोइंग के द्वारा। और ये बोला जा रहा है कि बोइंग जो कंपनी है, जो एयरक्राफ्ट बनाती है, वो यूएसए के बाहर, वो यूएसए बेस्ड एक कंपनी है, तो यूएसए से यूएसए के बाहर, अपने कंट्री के बाहर इसका सबसे बड़ा इन्वेस्टमेंट है ये, ठीक है। यूएसए के बाहर सबसे बड़ा इन्वेस्टमेंट है बोइंग का। जो आपको पता है अभी स्टार लाइनर नाम का जो एक एयरक्राफ्ट था, जो कहाँ गया था? इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन पे गया था, जहाँ सुनीता विलियम्स फंस गई। उसमें कुछ टेक्निकल ग्लिच के कारण स्टार लाइनर उनको नहीं लेके आ पाया, ठीक है, ये ध्यान रखना। अगला जो हमारा न्यूज़ है वो न्यूज़ है क्या कि उत्तर प्रदेश के जो चीफ मिनिस्टर हैं योगी आदित्यनाथ, उनके द्वारा यमुना रिवर में एक पहली बार एक रेस्टोरेंट खोला गया है जो एक फुल्ली एयर कंडीशन रेस्टोरेंट है और वो क्या है? फ्लोटिंग एयर रेस्टोरेंट है। ये देखिए यमुना रिवर में, ठीक है, पहली बार यमुना रिवर में एक फ्लोटिंग रेस्टोरेंट खोला गया है जो फुल्ली एसी है, ठीक है, first floating air condition restaurant. और ये किनके द्वारा इनॉग्रेट किया गया? सीएम यूपी के द्वारा, जिनका नाम है, क्या नाम है? योगी आदित्यनाथ। और ये कहाँ शुरू किया गया? यमुना में कहाँ? प्रयागराज में, ठीक है, प्रयागराज, प्रयागराज, ठीक है, जिसको पहले क्या बोलते थे? इलाहाबाद। तो आपको क्या बताना है, जैसे ही यमुना का आपके मन आप नाम सुनेंगे तो आपको सबसे पहले आना चाहिए कि यमुना का ओरिजिन कहाँ है और यमुना का ट्रिब्यूटरीज कहाँ है, कौन-कौन सी ट्रिब्यूटरीज हैं और यमुना जो है गंगा में कहाँ आके मर्ज करती है, ठीक है। ये तीन चीज़ आपके दिमाग में फटाफट आना चाहिए और फटाफट आपके उंगलियां भी चलना चाहिए और कमेंट बॉक्स में कमेंट भी आना चाहिए कि the origin of Yamuna river and the tributaries, left and right both tributaries of Yamuna river, ठीक है। अगला जो न्यूज़ है हमारा छत्तीसगढ़ छत्तीसगढ़ से है। छत्तीसगढ़ में क्या है कि एक, एक, एक स्कीम शुरू किया गया है, उसका नाम है महतारी वंदना योजना। महतारी वंदना योजना मतलब महतारी से आपको समझ में आ रहा होगा कि ये माँ या महिलाएं की बात की जा रही है, है ना। तो महतारी वंदना योजना जो है वो छत्तीसगढ़ गवर्नमेंट के द्वारा शुरू किया गया है। इसको लॉन्च कौन किए? लॉन्च किए हमारे प्राइम मिनिस्टर मोदी जी वर्चुअली, ठीक है। इसमें क्या किया जाएगा कि जो भी एलिजिबल मैरिड वीमेन होंगी, एलिजिबल मैरिड मैरिड वुमेन कहने का मतलब ऐसा नहीं कि बाल विवाह भी करवा दिया होगा तो मैरिड वुमेन वो she is eligible, no. Eligible married women को जिनका 21 साल से ऊपर की, की जो हो, मोर देन 21 ईयर्स ओल्ड, और वो शादीशुदा हों, उनको क्या किया जाएगा, एक हज़ार रुपये पर मंथ दिया जाएगा, है ना। और जो 21 साल का जो क्राइटेरिया है वो कब से होना चाहिए, 1 जनवरी 2024 को उनका एज जो है वो 21 साल होना चाहिए। उन लोगों को 1000 पर महीने का क्या किया जाएगा, डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफ़र किया जाएगा। इसमें जो है वो widow, divorced and deserted women को भी शामिल किया गया है, है ना, उनको भी एक एक हज़ार पर महीना दिया जाएगा, ठीक है। उसका जो स्कीम का नाम क्या है, महतारी वंदना योजना, और ये छत्तीसगढ़ का, ये ध्यान रखिएगा, छत्तीसगढ़ महतारी वंदना योजना एक हज़ार पर मंथ दिया जाएगा एलिजिबल मैरिड वीमेन को। अगला जो हमारा है, ये एक इंस्टीट्यूट का उद्घाटन किया गया जिसका नाम है national institute of pharmaceutical education and research, और ये कहाँ है? ये है गुवाहाटी में। दिस इज द इंस्टीट्यूट, है ना, national institute of pharmaceutical and education and research, Guwahati, Assam में, ठीक है। और ये किनके द्वारा किया गया था? उस समय के जो हेल्थ मिनिस्टर थे मनसुख मांडविया। आपसे पूछा गया है कि अभी पूछा क्या गया, आपको बता ही दिए थे अभी के जो हमारे हेल्थ मिनिस्टर वो कौन है? जेपी नड्डा साहब। आपसे क्या पूछा गया था कि मनसुख मांडविया जो हैं वो अभी कौन से मिनिस्ट्री को देख रहे हैं, ठीक है। अगला हमारा एक तेलुगु का इंस्क्रिप्शन मिला है, कहाँ मिला है? अब ऑब्वियस सी बात है तेलुगु का मिला है तो या तो आंध्रा में मिलेगा या तो तेलंगाना में मिलेगा, लेकिन ये कहाँ मिला है? ये मिला है आंध्र प्रदेश में। आंध्र प्रदेश के बानापल्ली विलेज जो है, कौन सा डिस्ट्रिक्ट? पराकसम डिस्ट्रिक्ट, ठीक है, परा प्राकशम डिस्ट्रिक्ट में बन्नापल्ली विलेज में मिला है। क्या वहाँ क्या मिला है? वो जो फ्रैगमेंटेड टुकड़ा, जो टूटा टूटा जो स्टोन का स्लैब होता है ना, उस पे एट्थ और नाइन्थ सेंचुरी का इंग्रेव्ड मिला है। और बोला गया है कि ये जो इंस्क्रिप्शन है वो ऐसा माना जाता है कि record of gift of land था, कि किसी को आप लैंड को लैंड अपना ज़मीन या घर गिफ्ट करते हैं तो उसी का जो रिकॉर्ड होता है ना वो लिखा गया है। And a house to God, और एक भगवान घर जो पूजा घर होता है वो है, वो दिखाता है, ठीक है। वो जो इंस्क्रिप्शंस जो मिला है, जो टुकड़े मिले हैं फ्रेगमेंटेड स्टोन्स, स्टोन्स के स्लैब का, उसमें ये जो लिखा हुआ है तेलुगु इंस्क्रिप्शन में वो क्या दिखाता है कि किसी को हम रिकॉर्ड ऑफ लैंड जो गिफ्ट किए हैं वो दिखाता है, या तो पूजा घर जो होता है हमारा वो दिखाता है, ठीक है। कहाँ मिला है? आंध्र प्रदेश में, प्रा-, प्राकशम डिस्ट्रिक्ट, बानापल्ली विलेज। अगला जो हमारा है Saras food festival. Saras food festival जो है वो कहाँ ऑर्गेनाइज करवाया गया था? कनॉट प्लेस, न्यू दिल्ली में, ठीक है। और ये किसके द्वारा करवाया गया था? देखिए ये हमारा सरस फूड फेस्टिवल है, ठीक है। और ये कहाँ हुआ था? Connaught Place, Connaught Place New Delhi में, ठीक है। ये मिनिस्ट्री ऑफ रूरल डेवलपमेंट के अंदर का ये किया गया था, ठीक है। और अभी जो मिनिस्ट्री ऑफ रूरल डेवलपमेंट के जो मिनिस्टर हैं वो कौन है? वो एमपी के हैं, एमपी के पहले सीएम रह चुके हैं, उनका नाम है शिवराज सिंह चौहान। उनके द्वारा उस वो है रूरल मिनिस्ट्री। और ये जो है नेशनल रूरल लाइवलीहुड मिशन के अंतर्गत जो है सरस फूड फेस्टिवल वो ऑर्गेनाइज करवाया गया था, जिसमें डिफरेंट डिफरेंट क्यूजीन्स है ना, डिफरेंट डिफरेंट रीजन के डाइवर्सिटी इन यूनिटी है ना, यूनिटी इन डाइवर्सिटी को प्रमोट करने के लिए ये सबको दिखाने के लिए किया गया था। यूनियन मिनिस्ट्री ऑफ स्टेट जो है फगन सिंह कुशालते, उनके द्वारा इनॉग्रेट किया गया था, ठीक है। आपको बता दें कि रूरल डेवलपमेंट मिनिस्ट्री के अंदर ये आती है। कहाँ के हुआ था? Saras food festival, Connaught Place, Delhi में। आपको पता है बिहार में सरस मेला लगता है, सरस मेला, ठीक है। आपको बताना है कि सरस मेला अभी हाल ही में लगी थी, है ना, आई थिंक एक दो महीना पहले। तो ये कहाँ लगता है सरस मेला, ठीक है, और सरस मेला में क्या दिखाया जाता है, है ना, किस चीज़ को प्रमोट करते हैं इन बिहार सरस मेला में, आपको बताना है। जो बिहार के होंगे और आपके bihar current affairs के लिए भी इंपॉर्टेंट हो जाता है, तो आप ये बताएंगे कि Saras Mela in which place Saras Mela is organise in Bihar, Patna, Patna में ऑर्गेनाइज किया जाता है। चलिए हम बता दिए, ये आपको हिंट दे दिए, ठीक है।
अगला जो हमारा है कि ग्लोबल आयुर्वेदा फेस्टिवल, उसका पांचवा एडिशन मनाया गया, ये, ये <clears throat> सेलिब्रेट किया गया, fifth edition of global Ayurveda festival. और ये कहाँ किया गया? ये केरला के तिरुवनंतपुरम में। तिरुवनंतपुरम की ना, का नाम जैसे ही सुनते होंगे आपको वहाँ के एमपी जो है शशि थरूर, उनकी याद आती होगी। ये इनॉग्रेट किनके द्वारा किया गया? जगदीप सिंह धनखड़ जो हमारे जगदीप धनखड़ जो हमारे वाइस प्रेसिडेंट हैं उनके द्वारा किया गया। आपको बता दें कि ये हमारे फोर्टीन्थ वाइस प्रेसिडेंट हैं और अगर हम बात करें प्रेसिडेंट की तो जो हमारी द्रौपदी मुर्मू मैम है वो फिफ्टींथ प्रेसिडेंट है, ठीक है। और इसका जो थीम था वो क्या था? Emerging challenges in health care and resurgent Ayurveda. क्या है इसका जो थीम है किसका? ग्लोबल आयुर्वेदा फेस्टिवल का, emerging challenges in health care and resurgent Ayurveda, ठीक है। उसका एक मनाया गया जल दिवाली सेलिब्रेट, सेलिब्रेट किया गया है। जल दिवाली, जल दिवाली का मतलब कि ऑब्वियसली पानी से रिलेटेड कुछ होगा। और जो उसका जो एक कैंपेन चलाया गया था वो था water for women and water women for water, ठीक है। ये जो जल दिवस, ये जल दिवाली मनाया गया पूरे देश में, वो उसका जो थीम एक कैंपेन चलाया गया था water for women and women for water. ये किसके अंदर चलाया गया था? अमृत मिशन। अमृत क्या है? Atal mission for rejuvenation and urban transformation. जो भी अर्बन एरिया में जो भी तालाब हैं, जो भी पॉन्ड्स हैं, उनको क्या किया जाएगा? रिजुविनेट किया जाएगा और ट्रांसफॉर्म किया जाएगा ताकि हम क्या कर सकें, जो, जो वाटर हार्वेस्टिंग है उसको प्रमोट करने के लिए किया गया था। ये कौन से मिनिस्ट्री के अंदर आती है? Ministry of housing and urban minister. आपको बताना है कि who is the responsible minister for ministry of housing and urban welfare. और ये किसके अंदर काम किया गया था? N U L M, national urban livelihood mission के अंतर्गत। तो आपको ध्यान में रखना है कि जल दिवाली जो है वो मनाया गया है पूरे देश में, है ना। उसका एक कैंपेन चलाया गया था water for women and women for water, है ना, union minister of housing and urban affair. और इसमें क्या था? अमृत और एन यू एल एम, ये तीनों का नाम याद रखना। इसका जो एम था वो एम क्या था कि वाटर ट्रीटमेंट प्लांट, जो आपको पता है जो वाटर का ट्रीटमेंट का जो प्लांट होता है, वहाँ जो भी वीमेन्स है उनको ले जाया जाएगा, उनको विजिट करवाया जाएगा और उनको फर्स्ट हैंड इन्फॉर्मेशन दिया जाएगा ताकि जो वाटर गवर्नेंस है उसमें वीमेन्स का भी कंट्रीब्यूशन बढ़े। जनरली देखा जाएगा कि ट्रीटमेंट प्लांट्स पे जो वाटर ट्रीटमेंट प्लांट्स हैं या फिर जो सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट्स हैं वहाँ वीमेंस का भागीदारी बहुत ही कम होता है। तो उसी को प्रमोट करने के लिए हम क्या करेंगे कि वीमेंस को वाटर ट्रीटमेंट प्लांट पे ले जाके विजिट कराएंगे, उनको दिखाएंगे कि कैसे ट्रीटमेंट प्लांट चलता है, कैसे ट्रीटमेंट किया जाता है, उनको फर्स्ट हैंड इन्फॉर्मेशन दिया जाएगा और उनको प्रमोट किया जाएगा कि आप लोग भी ट्रीटमेंट प्लांट चलाइए। So that's why Jal Diwali was celebrated all across the country. अगला जो, जो हमारा न्यूज है वो है international humanitarian law and peace keeping का एक क्या होता है, फोरम है यूएन का, यूनाइटेड नेशंस का एनुअल फोरम होता है international humanitarian law and peace keeping peace keeping. ये कहाँ होता है? ये होता है न्यू दिल्ली में 21 से 22 नवंबर 2023 में, ठीक है। इसमें कौन कौन सा इंस्टीट्यूट काम करता है? तो वह United Service Institution of India, जो एक क्या है, एक थिंक टैंक है, है ना, रिसर्च का काम करती है।
और डिबेट करती है national security and military affairs में, research and debate on national security and military affair. अगर हम बात करें इसके एस्टैब्लिशमेंट की, ये बहुत पुरानी इंस्टीट्यूट है, 1870 में बनी है, ठीक है। और अगर हम बात करिए किसके अंदर काम करती है, तो वह international committee of red cross and centre for union peace keeping operation. और ये कहाँ हुआ? ये हुआ न्यू दिल्ली में, ठीक है, ये ध्यान रखना है। अगला जो हमारा न्यूज़ है वो बहुत बहुत बढ़िया न्यूज़ है कि मिट्टी कैफ़े का एक ब्रांच जो है वो सुप्रीम कोर्ट के प्रीमाइसेस में इनॉग्रेट किया गया डी वाई चंद्रचूड़ के जी के द्वारा, ठीक है। तो this is the photo of, this is the pic of, ठीक है, सुप्रीम कोर्ट के प्रेमाइसेस में ये मिट्टी कैफ़े। अब आपको समझ में आएगा कि मिट्टी कैफ़े को इतना क्यों इंपॉर्टेंस दिया गया। तो मिट्टी कैफ़े जो है एक क्या है, एक नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन है, ठीक है, जिसका नाम क्या है, मिट्टी सोशल इनिशिएटिव फाउंडेशन। क्या नाम है? मिट्टी सोशल इनिशिएटिव फाउंडेशन, ठीक है। ये 2017 में शुरू किया गया था एक लड़की के द्वारा जिनका नाम है अलीना आलम। अलीना आलम, अभी उनका भी हम आपको फ़ोटो दिखाएंगे अलीना आलम का। तो ये क्यों स्पेशल हो जाता है मिट्टी कैफ़े? तो मिट्टी कैफ़े जो इंस्टीट्यूशन है वो स्पेशल इसलिए हो जाता है कि जो भी वैसे जो भी जो जो भी फिजिकली डिसेबल लोग होते हैं उन्हीं के द्वारा ये रन किया जाता है। इसमें उनको क्या किया जाता है, लाइवलीहुड, उनको उनको घर चलाने के लिए, उनको एम्प्लॉयमेंट प्रोवाइड करने के लिए जो भी पीडब्ल्यूडी से लोग आते हैं, है ना, फिजिकली डिसेबल लोग, उन्हीं के द्वारा ये चलाया जाता है, उन्हीं के लिए ये इनिशिएटिव शुरू किया गया था। तो जितने भी ऑल अक्रॉस द कंट्री जहाँ भी मिट्टी कैफ़े आपको मिलेगी वहाँ सिर्फ और सिर्फ जो फिजिकली डिसेबल लोग हैं, ऐसा नहीं कि वो वो मंद बुद्धि होते हैं, वो फिजिकली डिसेबल होते हैं, they are very sharp, they are very talented, but लोग उस, उनको क्या करते हैं कि एम्प्लॉयमेंट नहीं देते हैं, उनकी लाइवलीहुड बहुत दिक्कत से हो जाता है, लास्ट में उनको फिर कुछ वैसा वैसा काम करना पड़ता है जो नहीं करना चाहिए, ठीक है। तो उसी को प्रमोट करने के लिए जो अलीना आलम नाम की लड़की है उसके द्वारा ये शुरू किया गया था 2017 में। तो शी इज़ अलीना आलम। आपको इनका जो एक टेड टॉक है, है ना, यूट्यूब पे फालतू चीज़ तो बहुत सारा देखते होंगे, कभी कभी अच्छा चीज़ भी देखिए। ये मात्र हम ही लोग आप लोग के एज की लड़की होगी, इनके द्वारा एक नया कॉन्सेप्ट लाया, इसको बोलते हैं इनोवेशन, ठीक है। आप इनको देखिएगा, सुनिएगा, 10 मिनट का समय लगेगा, अगर कभी लग गया कि मोटिवेशन की कमी आ रही है तो सुन लीजिएगा अलीना आलम को। ये बैंगलोर की रहने वाली हैं, इनके द्वारा ये शुरू किया गया मिट्टी कैफ़े। आपको अभी क्या बताया था कि पटना में सतरंगी नाम का एक रेस्टोरेंट भी बनता है जिसमें कौन काम करते हैं, जितने भी ट्रांसजेंडर कम्युनिटी के लोग हैं उनके द्वारा ही रन किया जाता है। तो, तो सोचिए कि दीज आर द इनोवेशन. अगर आपको लग रहा है जो भी सिविल सर्विसेज या आ, इस तरीके की सरकारी पीसीएस की जॉब का तैयारी करते हैं, उनके दिमाग में ज़रूर ये रहता है कि हमको पब्लिक में कुछ अच्छा काम करना है। तो बहुत लोगों के मन में आता है कि जब हम कुछ अच्छा कर लेंगे ना तो करेंगे। दोस्त ये समय नहीं आता है। आप अपने इन्वायरमेंट में जो भी अगल बगल है उसको संवारने का सोचिए, है ना। पढ़ाई भी करते रहिए, ये कर सब, लेकिन साथ साथ वो भी करिए, क्योंकि वो समय फिर नहीं है स्पेशल आएगा कि अब ये समय है कि आपको पब्लिक के लिए या कुछ वैसे लोग के लिए या आपके मन में जो करना है वो करना है। करना है तो करना है, करना शुरू करिए, ठीक है। तो <clears throat> शी इज़ अलीना आलम, ठीक है, उन्हीं के द्वारा ये मिट्टी कैफ़े शुरू किया गया था, मिट्टी कैफ़े, ठीक है। अगला जो है हमारा न्यूज़ है वो क्या है, अगला न्यूज़ जो है वो हमारा है, कहाँ चले गए, कहाँ तक कर लिए, मिट्टी कैफ़े कर लिए। अगला जो न्यूज़ आता है वो एक, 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 एक ऑर्गेनाइजेशन है मुस्लिम लीग जम्मू कश्मीर, मसरत आलम जो है M L J K M A, उसको मिनिस्ट्री ऑफ होम के द्वारा क्या किया गया, अनलॉफुल एसोसिएशन के उसको बोला गया है और उस पर क्या लगाया गया, अनलॉफुल एक्टिविटी UAPA 1967 और लॉ लगा दिया गया, बोला गया अनलॉफुल है, वो टेररिज्म को प्रमोट करती है, ठीक है। अगला जो हमारा न्यूज़ है वो क्या है कि जो कोस्ट गार्ड का हेडक्वार्टर है न्यू दिल्ली में, वहाँ एक कॉन्फ्रेंस होता है कोस्ट गार्ड लोगों का, कोस्ट गार्ड के जो कमांडर्स होते हैं उनका कॉन्फ्रेंस होता है और ये चालीसवां कॉन्फ्रेंस होता है। कहाँ होता है, दिल्ली में कोस्ट गार्ड के हेडक्वार्टर में, ठीक है। ये जो कॉन्फ्रेंस है वो क्या होता है, हर साल होता है, एनुअली होता है और जिसमें क्या डिस्कस करते हैं कि जो पॉलिसी या स्ट्रेटजी ये सब के बारे में डिस्कस किया जाता है। आपको बस ध्यान क्या रखना है कि कोस्ट गार्ड कमांडर्स जो थे उनका कॉन्फ्रेंस, चालीसवां कॉन्फ्रेंस न्यू दिल्ली उनके हेडक्वार्टर में ही हुआ, ठीक है। अगला जो न्यूज़ है वो हमारा कि इंडिया मैन्युफैक्चरिंग शो 2023 है ना, ये तीन दिन का ये, ये चला है, इवेंट चला है, और वो कहाँ किया गया है, वो किया गया है बेंगलोर कर्नाटका में, ठीक है। जिसमें क्या किया गया है, ये किनके द्वारा किया गया है, लघु, Laghu Udyog Bharati and IMS foundation के द्वारा, जिसको सपोर्ट कौन करती है, डिपार्टमेंट ऑफ डिफेंस प्रोडक्शन, जो किसके अंदर काम करती है, मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस, और हमारे जो डिफेंस मिनिस्टर वो है राजनाथ सिंह। इसका जो सेंट्रल थीम था वह make in India and make for world. तो आपको ध्यान क्या रखना है कि तीन दिन का जो इवेंट चला है इंडिया मैन्युफैक्चरिंग शो 2023, ये कहाँ चला, बेंगलुरु कर्नाटका में। किसके द्वारा, Laghu Udyog Bharati and IMS foundation. आपको बताना है कि आईएमएस फाउंडेशन क्या है, उसके बारे में आपको पढ़ना है, आपको कमेंट करना है, ठीक है। ये किसके द्वारा सपोर्ट किया गया, मैन्युफैक्चरिंग की बात करिए तो हम डिफेंस प्रोडक्शन, जो डिपार्टमेंट ऑफ डिफेंस प्रोडक्शन है मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के अंदर, उसके द्वारा ये प्रमोट सपोर्ट किया गया और इसका सेंट्रल थीम था make in India and make for the world, कि भारत में बनाएंगे और दुनिया के लिए बनाएंगे, ठीक है। अगला जो हमारा है वो क्या है, Ayushman Bharat health and wellness centre, जो A W A B H W C था, उसका नाम बदल के क्या रख दिया गया, आयुष्मान आरोग्य मंदिर, ठीक है। जो Ayushman Bharat health and wellness centre था उसका नाम बदल के क्या कर दिया गया, आयुष्मान आरोग्य मंदिर। ध्यान रखना है, इंपॉर्टेंट हो जाता है इस तरीके का चीज़ कि, कि रीनेम्ड एज what, तो आपको ध्यान में रखना है कि आयुष्मान आरोग्य मंदिर नाम रखा गया है। किसको, हेल्थ एंड वेलनेस सेंटर जो था आयुष्मान भारत का, उसका नाम बदल के आयुष्मान आरोग्य मंदिर। तीन बार हम बोल चुके हैं, फिर से एक बार बोल रहे हैं कि Ayushman Bharat health and wellness centre जो था उसका नाम बदल के आयुष्मान आरोग्य मंदिर कर दिया गया है, ठीक है। और इसका जो टैग लाइन है वो क्या है, आरोग्यम प्र-, प्रमम धनम, आरोग्यम प्रमम धनम, ठीक है, आरोग्यम प्रमम धनम संस्कृत का कुछ श्लोक है।
आपको क्या बताना है कि जो आयुष्मान भारत स्कीम था वो हमारे मोदी साहब के द्वारा कब लॉन्च किया गया और कौन से शहर में वो भाषण देते देते ये लॉन्च करते हैं, है ना। In which city he launched Ayushman Bharat. और आयुष्मान भारत में आपका जो आपको पता है कि ये हेल्थ इंश्योरेंस इंश्योर करती है, हेल्थ इंश्योरेंस करती है, तो वो कितना पैसा दिया जाता है एक फैमिली को, कितना पैसा का हेल्थ इंश्योरेंस किया जाता है, ये भी आपके कमेंट करके बताना है। You have to comment in the comment box, ठीक है। उसके बाद अगला क्या है कि राम मनोहर लोहिया जो हमारा हॉस्पिटल है कहाँ, न्यू दिल्ली में, वहाँ एक भारत में पहली बार डेडिकेटेड ओपीडी शुरू किया जाता है, और वो किन के लिए, ट्रांसजेंडर कम्युनिटी के लिए, कि इंडिया में पहली बार, जैसे ओपीडी क्या होता है कि कॉमन लोगों के लिए आप जो भी छोटा-छोटा बीमारी होता है उसमें जिसमें आप एडमिट ना होते हैं, पहली बार जहाँ डॉक्टर से मिलते हैं ओपीडी में जाकर आप दिखाते हैं। तो पहली बार एक ट्रांसजेंडर कम्युनिटी के लिए एक डेडिकेटेड, वहाँ सिर्फ और सिर्फ ट्रांसजेंडर जाएंगे और अपना दिखाएंगे, ठीक है। तो उनके लिए ये राम मनोहर लोहिया हॉस्पिटल में पहली बार डेडिकेटेड ओपीडी बना है। इंपॉर्टेंट हो जाता है इस तरीके का फैक्ट, जहाँ क्या किया जाएगा, फ्री ट्रीटमेंट किया जाएगा, उनका इन्वेस्टिगेशन किया जाएगा, और क्या सेक्स चेंज का जो सर्जरी होता है वो सारा फैसिलिटी वहाँ अवेलेबल करवाया गया है, ठीक है। अगर हम बात करें राम मनोहर लोहिया की, तो ये शुरू में कब बना, 1932 में ये हॉस्पिटल बना है। 1932 में, उस समय इस हॉस्पिटल का नाम क्या था, बलिंगडन हॉस्पिटल। बाद में इसको क्या नाम चेंज कर दिया गया, राम मनोहर लोहिया, सोशलिस्ट लीडर थे हमारे, उनके नाम पे कब किया गया, 1970 में, 1970 में विलिंगडन हॉस्पिटल का नाम बदल के कर दिया गया राम मनोहर लोहिया हॉस्पिटल, ठीक है। आपसे कल पूछा गया था एम्स के बारे में, आप सबने बताया है। उसी तरीके से राम मनोहर लोहिया भी दिल्ली का एक बहुत ही अच्छा हॉस्पिटल है, वहाँ ही ट्रांसजेंडर कम्युनिटी के लिए पहली बार पूरे इंडिया में डेडिकेटेड ओपीडी बनाया गया है। उसका नाम पहले क्या था, 1932 में शुरू किया गया था, जिसका नाम था Wellington hospital, but in 1970, 1970 में इसका नाम बदल के राम मनोहर लोहिया जी के नाम पे रखा गया, ठीक है। अगला न्यूज जो है हमारा, this is Ram Manohar Lohia, और ये इनका डेडिकेटेड ओपीडी काउंटर खोला गया है, ठीक है। अगला जो हमारा न्यूज है वो क्या है कि कर्नल सुनीता बीएस जो है, जो आर्मी मेडिकल क्रॉप्स ऑफिसर रही हैं, ठीक है, कॉप्स ऑफिसर, उनको वो पहली महिला बनी है, she is the first women जो arm forces transfusion centre Delhi है उसके कमांडिंग ऑफिसर बनी है। फर्स्ट वीमेन किसका बनी है, आर्म्ड फोर्सेस ट्रांसफ्यूजन सेंटर, ठीक है। ये बोला जाता है कि ये जो है आर्म फोर्सेस का सबसे बड़ा ट्रांसफ्यूजन सेंटर है, ठीक है, दिल्ली में। उसकी जो पहली कमांडिंग ऑफिसर बनी है, पहली महिला कमांडिंग ऑफिसर बनी है, और इनका नाम क्या है, colonel Sunita B S, colonel Sunita B S, ठीक है। ये क्या है, आर्मी मेडिकल कॉप्स ऑफिसर है, ठीक है। आर्मी में जो जो मेडिकल कॉप्स ऑफिसर होते हैं उसके ये कर्नल हैं और ये पहली महिला बनी है, ठीक है। ये ध्यान रखना है, इंपॉर्टेंट हो जाता है कि जब भी कोई भी इंस्टीट्यूशन में या कोई भी कोई भी ऐसा पद होता है जहाँ पहली बार महिला बनती है, वो एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है, तो आपको ये ध्यान रखना है। Colonel Sunita B S, she is the officer of army medical corps, ठीक है, and she became the first women, है ना, who Who became the commanding officer of arm forces transfusion centre New Delhi. Okay, अगला न्यूज जो हमारा है वो है उत्तर प्रदेश से कि उत्तर प्रदेश ने एक वर्ल्ड गिनीज रिकॉर्ड बनाया है, गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया है, जिसमें क्या है कि दीपोत्सव जो हुआ था उसमें बाईस दशमलव दो तीन है ना, बाईस दशमलव दो तीन लाख दिया जलाया गया। ठीक है, ये देखिए फोटो, ये अयोध्या है। अयोध्या में किस दिन किया गया था दीपोत्सव जो है 4 नवंबर 2023 को किया गया था और बाईस दशमलव दो तीन लाख दिया जलाया गया है और ये वर्ल्ड, ये गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड बन गया है। इक्यावन घाटों पे किया गया था। इक्यावन घाट जो है अयोध्या, अयोध्या कौन से नदी के किनारे है? सरयू। ठीक है, तो जो सरयू नदी है उनके किनारे जो घाट्स हैं तो 51 घाट्स पे दिया जलाया गया था और गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया गया। उसमें एक राम की पैदी घाट है, वहाँ भी किया गया था। ठीक है, तो ये ध्यान रखना है बस। अगला जो हमारा न्यूज़ है वो क्या <clears throat> वो क्या है कि सीआरपीएफ के द्वारा, है ना, जो विमेंस पावर है उसको सेलिब्रेट करने के लिए और वो ministry of women and child development के साथ कोलैबोरेशन करके एक एक्सपीडिशन शुरू किया, बाइक एक्सपीडिशन। ठीक है, बाइक एक्सपीडिशन, ठीक है, क्रॉस कंट्री बाइक एक्सपीडिशन, जिसमें क्या है कि तीन शहरों से, कौन कौन सा शहर? श्रीनगर, शिलोंग और कन्याकुमारी। श्रीनगर आपको पता है ऊपर हो जाता है, शिलोंग जो हमारा नॉर्थ ईस्ट में हो जाता है और कन्याकुमारी जो हमारा नीचे हो जाता है। ये तीनों जगह से, है ना, पचास पचास बाइक के जो टुकड़ी है, है ना, 150 पूरे सीआरपीएफ के बाइक वीमेन, वीमेन बाइकर हैं, है ना, कितने हैं? 150 सीआरपीएफ में वीमेन बाइकर्स हैं। उनके द्वारा तीन भाग में बांटा गया कि 50 कहाँ जाएंगे श्रीनगर, 50 कहाँ गई शिलोंग और 50 जो है कन्याकुमारी। ये तीनों निकलेंगे और तीनों कहाँ आएंगे? गुजरात में। गुजरात का एकता नगर जो है, ठीक है, एकता नगर, एकता नगर क्यों और वो कब आएंगे? 31 अक्टूबर 2023 को। आपको पता है 31 अक्टूबर जो है हम लोग नेशनल यूनिटी डे मनाते हैं, है ना, to mark the birth anniversary of Vallabh Bhai Patel. Sardar Patel के जो बर्थ एनिवर्सरी है उसी को मार्क करने के लिए हम लोगों ने नेशनल यूनिटी डे मनाना शुरू किया है गया। आपको बताना है कि हम लोग कब से सेलिब्रेट करना शुरू किए हैं, है ना। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया कब ये अनाउंस की कि हम लोग 31 अक्टूबर को जो उनका जो बर्थ एनिवर्सरी है उसको हम लोग नेशनल यूनिटी डे मनाएंगे। You have to comment. तो कहाँ कहाँ से? श्रीनगर से 50 बाइक का जो, अ, बाइकर आएंगे, वीमेन बाइकर, फिर शिलोंग से 50 बाइकर आएंगी और कन्याकुमारी से आएंगी और 31 अक्टूबर जो नेशनल यूनिटी डे है वहाँ एकता नगर में आएंगी। और ये किस चीज़ के लिए किया गया? To show the, to celebrate the women's power in the country. किनके द्वारा किया गया? सीआरपीएफ, ये CRPF central reserve police forces और ministry of women and child development के द्वारा, ये दोनों के द्वारा। आपको क्या बताना है कि सीआरपीएफ जो है वो कौन से मिनिस्ट्री के अंदर काम करती है और सी आर, सीआरपीएफ के जो डायरेक्टर हैं, करंट डायरेक्टर कौन है, और हमारे जो मिनिस्टर हैं वीमेन एंड चाइल्ड डेवलपमेंट के वो कौन है और उनका कंस्टिट्यूएंसी कौन सा है वो भी बताना है। ओके।
So this was the news. अगला न्यूज़ जो है हमारा क्या है कि ministry of ports and shipping जो वाटरवे है, है ना, जल रानी मिनिस्ट्री, उसके अंदर एक क्या किया गया है, ग्लोबल मैरीटाइम इंडिया समिट किया गया है। Third global maritime India summit उनके द्वारा किया गया है 17 से 19 अक्टूबर के बीच में, ठीक है, कहाँ, मुंबई में किया गया है, ठीक है। इसमें जो है इनोग्रेट किया गया है प्राइम मिनिस्टर मोदी के द्वारा वाया वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग, है ना, वर्चुअली। और अनवील क्या किया गया, अमृत काल विजन 2047, है ना, जो हमारा अमृत काल का विजन है कि हम लोग नाइन ट्वेंटी फोर्टी सेवन में our country India should be developed as as a developed nation, तो उसी का जो ब्लूप्रिंट है for Indian maritime between blue economy, हम ब्लू इकोनॉमी के लिए क्या हमारा ब्लूप्रिंट होगा, कैसे हम डेवलप करेंगे, कैसे वो इकोनॉमी को सपोर्ट करेगी जो हमारा जो ब्लू इकोनॉमी है, उसी के लिए ये global maritime India summit 17 to 19 October Mumbai में किया गया। किसके अंदर किया गया, ministry of port shipping and waterways के अंतर्गत किया गया और it was inaugurated by prime minister Modi by virtual, virtually और वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के द्वारा, ठीक है। अगला जो हमारा न्यूज है वो क्या है कि first Indian military heritage festival करवाया जाता है, ठीक है, और कहाँ करवाया गया, न्यू दिल्ली में, ठीक है, जिसका इनॉग्रेशन कौन करते हैं, हमारे मिनिस्टर राजनाथ जी, ठीक है। तो this was India military heritage festival और ये 21 अक्टूबर को होता है, ठीक है। और इसमें आ, इंडिया के जो भी संपन्न, हमारा भारत का जो संपन्न मिलिट्री कल्चर है, रिच जो मिलिट्री कल्चर है और हेरिटेज है, उसी को जो सदी दर सदी, सेंचुरी दर सेंचुरी क्या होता है, इवॉल्व हुआ है, उसी को सेलिब्रेट करने के लिए वी हैव इस तरीके का जो हेरिटेज फेस्टिवल है उसको ऑर्गेनाइज करवाया गया है, जिसका नाम क्या है, Indian military heritage festival. Manekshaw centre New Delhi में ये किया गया था, जिसमें हम अपने लेजेंडरी वॉरियर्स को याद करेंगे, ठीक है। तो ये कब हुआ, 21-22 अक्टूबर, और इनॉग्रेट किनके द्वारा किया गया, राजनाथ सिंह के द्वारा। और ये पहला इस तरीके का हेरिटेज फेस्टिवल मनाया गया, इसलिए क्या हो जाता है, ये इंपॉर्टेंट हो जाता है कि इंडिया में पहली बार हम अपने जो भी लेजेंडरी वॉरियर्स हैं उनको, उनके हेरिटेज को हम सेलिब्रेट करेंगे, ठीक है। जो कैसे कैसे काम किया गया, कैसे कैसे हमारा जो मिलिट्री है इवॉल्व हुआ है, मिलिट्री कल्चर में क्या हमारा हेरिटेज रहा है, वो सबको हम लोग दिखाएंगे, उसको सेलिब्रेट करेंगे, ठीक है। उसके बाद हमारा क्या है कि गांधी जयंती, जो पिछले साल गांधी जयंती था 2 अक्टूबर को, उसके ओकेजन पे मोदी जी के द्वारा कंट्री का पहला हाईटेक स्पोर्ट्स, स्पोर्ट्स ट्रेनिंग जो इंस्टीट्यूट जो है वो कहाँ किया गया, वो किया गया ग्वालियर में। और उसका नाम जो है वहाँ के जो, अ, हमारे जो पूर्व सीएम, ये प्राइम मिनिस्टर रह चुके हैं अटल बिहारी वाजपेयी, उनके नाम पे रखा गया है, ठीक है। कि और वो किन के लिए, दिव्यांगजन के लिए, जो भी डिसेबल पर्सन है, है ना, जो पैरा जिसको बोलते हैं, पैरा एथलीट, उनके लिए ये खोला गया है देश का पहला hitech sports training centre for दिव्यांग। फिर से बोल रहे हैं कि country's first hitech sports training centre for दिव्यांग, है ना, जो किनके नाम पे रखा गया है, आबर पहले के जो हमारे जो former prime minister Atal Bihari Vajpayee, और ये कहाँ किया गया है? ग्वालियर में, है ना, ग्वालियर एमपी में। और ये किनके लिए है? दिव्यांगजन के लिए है, फॉर द पैरा एथलीट्स। आपको क्या बताना है, अभी हाल ही में क्या हुआ है, ओलंपिक्स का गेम होके गया है, जिसमें आपको पता है कि दो तरह का होता है, एक नॉर्मल वाला और दूसरा पैरा एथलीट वाला, है ना। तो पैरा ओलंपिक्स में हमारा कितना कौन कौन सा मेडल आया है, और नॉर्मल वाला जो ओलंपिक्स होता है उसमें इंडिया कौन कौन से मेडल जीती है, नंबर ऑफ मेडल्स, और कौन कितना गोल्ड, कितना सिल्वर, कितना ब्रोंज, सब आपको बताना है in para Olympics, in normal Olympics both. आपको कमेंट करके बताना है, आपका रिवीजन भी हो जाएगा। पैरा ओलंपिक्स में बहुत सारे ऐसे हमारे जो एथलीट हैं, हमारे पैरा एथलीट, वो डबल डबल मेडल लेके आए हैं, है ना। बहुत ही खुशी की बात है, बहुत ही गर्व की बात है। अगला हमारा जो मिशन है वो है महिला मिशन महिला सारथी इनिशिएटिव, ठीक है। मिशन महिला सारथी इनिशिएटिव जो है उत्तर प्रदेश के द्वारा चलाया गया है, और ये किनके द्वारा शुरू किया गया था? उत्तर प्रदेश के जो सीएम है योगी आदित्यनाथ के द्वारा हरी झंडी दिखाई गई, और इसमें मिशन जो मिशन शक्ति अभियान है यूपी का, उसके द्वारा ये चलाया गया मिशन महिला सारथी इनिशिएटिव। ये क्या है? मिशन महिला सारथी इनिशिएटिव में क्या है कि एक 51 बसेस को हरी झंडी दिखाया गया, जो ये जो भी बसेस हैं it will be operated exclusively by women as a driver और कंडक्टर, ठीक है। जिसमें जो भी जो भी बस होगी इसमें जो महिलाएं होंगी, वीमेंस होंगी, वो क्या होंगी, ड्राइवर्स भी होंगे और वो कंडक्टर्स भी होंगे। सो ये जो कहा जाता है ना कि महिलाएं जो हैं वो अच्छी ड्राइवर नहीं होती, जो ये क्या है, इट्स अ मिथ, ठीक है। और इसका जो रीज़न है कि क्या होता था कि जब आप जाएंगे, हमारा जब जब ह्यूमन इवॉल्व कर रहा था तो जो मेन होते थे ना वो हंटिंग के लिए जाते थे, है ना। मेन जो थे वो हंटिंग के लिए जाते थे, तो हंटिंग के लिए जाते थे तो उनको रास्ता याद रखना बहुत ज़रूरी होता था, इसलिए जो उनका ड्राइविंग स्किल है वो अच्छा हुआ, हमारे जिन में रह गया। और जो वीमेंस थी वो गैदरिंग करती थी, है ना। हंटिंग और गैदरिंग जो होता था, तो hunting was done by men and gathering was done by women. तो इसीलिए बोला जाता है कि जो थोड़ा जो उनका जो उनका जो डायरेक्शन का जो स्किल होता है वो कमज़ोर होता है, क्योंकि उनका जो इन्वॉल्विंग जब जब हो रहा था, ह्यूमन इवॉल्व हो रहा था, उस समय वो गैदरिंग करती थी, इसलिए। लेकिन दिस टाइम अभी के समय में दिस इज द मिथ. और देखिए कैसे बस चलाएंगी महिलाएं, उन्हीं के द्वारा कंडक्ट भी किया जाएगा, उनकी उन्हीं के द्वारा ये सब कुछ किया जाएगा। मिशन महिला सारथी इनिशिएटिव, है ना, मिशन महिला सारथी इनिशिएटिव, ये किसका इनिशिएटिव है? ये उत्तर प्रदेश के का इनिशिएटिव है, उत्तर प्रदेश का एक इनिशिएटिव है मिशन शक्ति अभियान, उन्हीं के द्वारा उसी इनिशिएटिव उसी अभियान के अंदर ये मिशन महिला सारथी इनिशिएटिव किया गया है। और इक्यावन फिफ्टी वन बसेस को हरी झंडी दिखा के बोला गया कि चलाइए दम पूरा रगड़ के गाड़ी, ठीक है। अगला जो है हमारा क्या है, अगला है असम गवर्नमेंट के द्वारा एक लॉन्च किया गया है मुख्यमंत्री लोक सेवक आरोग्य योजना, ठीक है। मुख्यमंत्री लोक सेवक आरोग्य योजना क्या है, आपको नाम में ही लग रहा होगा कि लोक सेवक मतलब वहाँ के भी जो भी गवर्नमेंट ऑफिशियल्स हैं, कर्मचारी हैं, पेंशनर हैं या उनके डिपेंडेंट हैं, तो उनको क्या दिया जाता है, मेडिकल हेल्थ इंश्योरेंस दिया जाता है। तो उसी का जो ऑनलाइन बिल वगैरह का जो रिवर्समेंट का स्कीम है, उसी का स्कीम है मुख्यमंत्री लोक सेवा आरोग्य योजना। आपको ध्यान क्या रखना है कि मुख्यमंत्री लोक सेवा आरोग्य योजना जो है वो आसाम गवर्नमेंट की योजना है, स्कीम है, जिसमें government of Assam employ pensioner उनका क्या है, एक जो री इन्वेस्टमेंट स्कीम है कि आप बिल दीजिए, आपको गवर्नमेंट क्या करेगी, उसका पैसा दे देगी, ठीक है, उसी के द्वारा ये चला गया। ध्यान रखना बस कि आसाम का है। उसके बाद एक महाराष्ट्र के द्वारा, महाराष्ट्र सरकार के द्वारा एक स्कीम लाया गया जिसका नाम है लेक लड़की योजना, लेक लड़की योजना, ठीक है। लेक लड़की का इंग्लिश में मतलब क्या होता है, dear daughter scheme. Dear daughter का स्कीम क्या है कि हमारे बिहार में, आई थिंक हमको लगता है ये बिहार से ही इंस्पायर होकर किया गया है, हमारे बिहार में कन्या उत्थान योजना जो चलाया जाता है उसी तरीके का ये स्कीम है। इसमें क्या किया जाएगा कि वैसा family, that type of family जिनका इनकम जो है, एनुअल इनकम जो है एक लाख से कम है, अगर उनके यहाँ लड़की पैदा होती है तो जब दो तरह का इनको राशन कार्ड दिया गया है, येलो और सैफरॉन, तो क्या होता है जब बर्थ होगा तो पाँच हज़ार रुपया है ना, जब पहली बार वो फर्स्ट क्लास में इनरोल होगी तो छः हज़ार रुपया मिलेगा, जब वो सिक्स स्टैंडर्ड में होगी तो सात हज़ार है ना, और इलेवेंथ जब वो पास कर जाएगी तो आठ हज़ार, और जब अट्ठारह साल की हो जाएगी तो पचहत्तर हज़ार रुपये का उनको सपोर्ट दिया जाएगा। आपको क्या बताना है कि बिहार में जो स्कीम है कन्या उत्थान योजना, उसमें कैसे कैसे कौन कौन स्टेज पे पूरा कितना पैसा दिया जाता है, कि ग्रेजुएशन करने पे कितना पैसा मिलता है, ट्वेल्थ करने पे कितना पैसा मिलता है, टेंथ करने पे कितना पैसा मिलता है, उसी में एक पोशाक योजना है वो भी है, ठीक है। तो आपको वो बताना है, कमेंट करना है, ठीक है। अगला जो हमारा न्यूज है वो क्या है कि उत्तराखंड टूरिज्म से आता है। उत्तराखंड टूरिज्म और कल्चर के जो मिनिस्टर हैं सतपाल महाराज, उनके द्वारा इनॉग्रेट किया गया जॉर्ज एवरेस्ट कार्टोग्राफी म्यूजियम। आप जब सोचेंगे कि जो माउंट एवरेस्ट है उसका नाम माउंट एवरेस्ट ही क्यों दिया गया, तो ये जो लेजेंडरी पर्सन है, कहाँ गए ये जो लेजेंडरी पर्सन है, this person is this person is George Everest. इनका नाम है क्या, जॉर्ज एवरेस्ट, ठीक है। इन्हीं के नाम पे है ना हम लोग ने हमारा जो हिमालय है उसका जो सबसे ऊंचा पीक है उसका नाम क्या रखा है, माउंट एवरेस्ट। क्यों रखा? क्योंकि ये बहुत फेमस सर्वेयर रह चुके हैं, ठीक है। और ये उत्तराखंड में इनका घर है। ये देखिए कितना खूबसूरत घर ये बनाए थे। इस घर को क्या बोलते हैं हम लोग, इसको बोलते हैं पार्क ई स्टेट, ठीक है। तो इन्हीं के घर को हम लोगों ने क्या कर दिया, क्या बना दिया, हम लोगों ने म्यूजियम बना दिया। और वो इंडिया का पहला कार्टोग्राफी म्यूजियम होता है। कार्टोग्राफी बोलेंगे, कार्टोग्राफी क्या होता है भैया? तो कार्टोग्राफी जो है वो क्या होता है, जो मैप मैप मेकिंग या उसका स्टडी या उसको प्रैक्टिस करना, उसी को हम क्या बोलते हैं, cartography, study and practice of making maps, ठीक है। ये कहाँ है? ये है मसूरी में। मसूरी सब लोग जानते होंगे मसूरी में क्या है, और है ना, सब लोगों का सपना है मसूरी जाना, वहाँ ट्रेनिंग करना, ठीक है। लाल बहादुर शास्त्री लवासना है, और क्या है, I M A भी है, है ना, इंडियन मिलिट्री एकेडमी भी है, तो बहुत अच्छा जगह है।
तो इनका जो घर था जॉर्ज एवरेस्ट, एवरेस्ट जी का, जो कि <clears throat> 1832 में बनाते हैं ये, है ना, अपना हाउस, और यहीं पे लैब भी बनाते हैं जो क्या सर्वे का काम करते थे, और इनका घर का नाम रखा गया पार्क ई स्टेट, ठीक है। अगला जो हमारा न्यूज है, और आज का जो नहीं लास्ट नहीं है, इसके बाद एक है कि हमारा एनुअल नेशनल कॉन्फ्रेंस होता है फोर्टी एट्थ, किस चीज़ का, Indian society for blood transfusion का और इम्यूनो, इम्यूनो हेमेटोलॉजी का, जिसका नाम रखा गया है ट्रांसकॉन 2023, और वो लखनऊ में होता है, ठीक है। क्या हुआ ट्रांसकॉन क्या है, ये 6 से 8 अक्टूबर को एक कॉन्फ्रेंस किया गया जो एनुअल नेशनल कॉन्फ्रेंस होता है, और कौन सा होता है, फोर्टी एट्थ होता है। और ये किसके द्वारा शुरू किया गया, किसके द्वारा ये कॉन्फ्रेंस ऑर्गेनाइज करवाया गया, Indian society of blood transfusion and immunohaematology. और ये कहाँ किया गया, लखनऊ उत्तर प्रदेश में। आज, आज का जो अंतिम न्यूज है वो क्या है कि उत्तर प्रदेश के यो, जो सीएम है योगी आदित्यनाथ, उनके द्वारा क्या किया गया है, एक फाउंडेशन स्टोन ले किया गया है, एक शिलान्यास किया गया है, किस चीज़ का, naval gallantry museum construction project का, कि जो भी हमारे नेवी के जो गैलेंट्री लोग हैं, जो, जो, जो वीर लोग हैं, उनका एक म्यूजियम होना चाहिए। और वो कहाँ बनाया जा रहा है, वो लखनऊ में 23 करोड़ के इन्वेस्टमेंट से बनाया जा रहा है। ये ध्यान रखना है कि नेवी में जैसे ही नेवल म्यूजियम की बात आएगी तो आप कोई वैसे स्टेट पे चले जाएंगे जहाँ कोस्ट हो, है ना, लेकिन नहीं, ये कहाँ बनाया जा रहा है, ये बनाया जा रहा है लखनऊ में, और उसका नाम क्या है, national gallantry, naval gallantry museum construction project, जिसका शिलान्यास योगी आदित्यनाथ जी के द्वारा किया गया, और वो 23 करोड़ रुपया हम लोग उसमें लगा रहे हैं, और वो लखनऊ में बन रहा है, ठीक है। सो ये पूरा हमारा नेशनल वन खत्म हो गया, नेशनल वन ये, सॉरी नेशनल वन है, Tarkash volume one, Tarkash volume one का नेशनल पूरा खत्म हो गया। आपको हम एक दिन का गैप दे रहे हैं, ठीक है। कल कोई भी वीडियो नहीं आएगी, है ना। आपको क्या करना है, पूरा रिवीजन करना है नेशनल का। परसों से फिर से आपको कहाँ आना है, बाबा के दरबार में, ठीक है। आप हम लोग वहाँ उस दिन वॉल्यूम 2 शुरू करेंगे, और जिस तरीके से हम लोग वॉल्यूम 1 थॉरली कवर किए हैं, उसी तरीके से सेम मैनर में और उससे भी ज़्यादा डिटेल्ड मैनर में हम लोग वॉल्यूम 2 को कवर करेंगे। आपके लिए क्या था, आपके मेहनत को देख के सोचे हम भी थोड़ा मेहनत कर लें, और आपके लिए क्या किया गया है, आपको पता, आप लोग पढ़ते होंगे, आपके हमेशा शिकायत रहता है कि भूल जाते हैं, तो इसके लिए क्या किए हैं, आपको क्वेश्चन चाहिए जिससे आप प्रैक्टिस कर सके। तो जो भी नेशनल का क्वेश्चन अभी तक हम आपको जो भी बताए हैं उससे एक क्वेश्चन का पीडीएफ चाहिए, अगर चाहिए प्रैक्टिस के लिए तो आप कमेंट करके बताइएगा, आपको हम दे देंगे कल या परसों में, जिसमें एक डेढ़ सौ सवाल पूरे के पूरे जो भी इंपॉर्टेंट है उससे हम, अ, एमसीक्यू फॉर्म में बना देंगे, और आपको क्या करना है, उसको लगाना है, उसको प्रैक्टिस करना है, ठीक है। पहले वीडियो से रिवीजन कर लेना है और उसके बाद क्या करना है, उसको प्रैक्टिस करना है। तो सोचिए आप 3-4 बार उसको रिवीजन कर लेंगे तो करंट अफेयर या तो आपसे बनेगा, नहीं तो किसी से नहीं बनेगा, ठीक है, नहीं तो आपसे बनेगा। यही करना है, अच्छे से प्रैक्टिस करिए, मन से पढ़िए, ठीक है, एकदम जी जान लगा दीजिए, है ना। ये अंतिम ही होना चाहिए। उसके बाद किताब कॉपी को क्या करना है, अगरबत्ती दिखा देना है कि भैया अब नहीं, ठीक है। तो थैंक यू सो मच।